नमः शिवाय मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel astro today में। आपके समक्ष मैं पंडित बी एन शास्त्री एक नई राशिफल के साथ, एक नए साप्ताहिक राशिफल के साथ, धनु राशिफल के साथ। आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि वालों का 12 अक्टूबर से 18 अक्टूबर का ये जो सप्ताह है कैसा रहने वाला है, क्या चीज़ें उनको महसूस होंगी, क्या चीज़ें होने से उनके जीवन पर या उनके इस वीक पर प्रभाव पड़ने वाला है, विशेषकर उसके बारे में हम आप बात करेंगे। तो धनु राशि वालों की अगर मैं बात करूं तो धनु राशि वाले जो स्वभाव की पहले मैं बात करता हूं, धनु राशि वालों का जो स्वभाव होता है वो जटिल स्वभाव होता है, यानी कि हार ना मानने वाली उनके अंदर एक एटीट्यूड होता है। परिश्रम कितना भी हो, मेहनत कितनी भी हो, वो पूर्ण रूप से करते हैं और उसके चाहे उसका रिजल्ट कभी भी उनको मिले, लेट मिले, जल्दी मिले, पर वो उन चीज़ों में हार नहीं मानते। पॉजिटिव एटीट्यूड उनका रहता है। साथ ही साथ लोग उनको देखकर प्रभावित होते हैं और उनका आकर्षण एक सूर्य की तरह चमकता है उनका आकर्षण, तो उनसे लोग प्रभावित भी अधिक होते हैं। तो धनु राशि के स्वभाव की बात है। सबसे बड़ी विशेषता इनकी ये है कि जब तक इनको छेड़ा ना जाए तब तक ये लोगों के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, समाज में अच्छे रहते हैं। अगर कोई इनको छेड़ता है, इनको किसी चीज़ से इनको परेशानी देता है, तो इनका व्यवहार पलट जाता है, उल्टा हो जाता है बिल्कुल, तो इनसे इनका क्रोध बढ़ जाता है। तो ये तो इनकी स्वभाव की बात है। अब हम बात करते हैं धनु राशि के बारे में, कैसा रहने वाला है ये जो सप्ताह है 12 से 18 अक्टूबर। तो धनु राशि वालों के लिए जो सप्ताह है ये शुरू में थोड़ा सा उनको शानदार रहेगा। शुरू में तो उनको 2-3 दिन शुरू के बड़ा शानदार रहेगा, अच्छे परिणाम उनको मिलेंगे। पुरानी चीज़ों में अगर उनको सफलता नहीं मिल पा रही थी, परेशानी थी किसी चीज़ को लेकर, मन में नेगेटिव ऊर्जा थी या उनका काम को लेकर मन नहीं लग रहा था, तो इस वीक के स्टार्टिंग से ही उनका उन चीज़ों पर पॉजिटिव व्यवहार रहेगा, काम में मन लगेगा, पुरानी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। तो वो चीज़ें उनको इस हफ्ते में शानदार स्थिति में मिलेंगी, अच्छे परिणाम में मिलेगी। इसके साथ साथ धनु राशि वालों का आमदनी की मैं बात करूं, व्यापार और इनकम की बात करूं, तो नौकरी में अच्छी है, उनके लिए अच्छी आमदनी रहेगी। कमीशन का कोई काम करता है, प्रॉपर्टी का कोई काम करता है, उनके लिए भी अच्छा है। फाइनेंस का अगर आप काम करते हैं तो उनके लिए भी ये वीक आपको अच्छा साबित रहेगा, एक अच्छे परिणाम लेकर आया है। साथ ही साथ उनके दाम्पत्य जीवन में निजी जीवन से उनके प्रेम जीवन पर भी असर पड़ेगा। जो दाम्पत्य और उनके प्रेम जीवन की बात है तो उनके निजी जीवन से उनके दाम्पत्य जीवन पे प्रभाव पड़ेगा। निजी जीवन, मान लीजिए आपको, आपसे, आपकी बाहर किसी से कोई बात हो गई या बाहर कुछ चीज़ ऐसी हो गई है जो आपको टेंशन दे रही है, उन चीज़ों से आपके दाम्पत्य जीवन पे भी आपके प्रभाव पड़ेगा। उन चीज़ों से आपके दाम्पत्य जीवन में खटास, समस्या, टेंशन रहेगी। तो ये आप ध्यान रखिएगा, उन चीज़ों को आप अपने दाम्पत्य जीवन में इंक्लूड ना करें। जितना हो सके दाम्पत्य जीवन को, अपने पर्सनल लाइफ को और प्रोफेशनल लाइफ को अलग रख कर चलें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा इस वीक में।
इसके साथ साथ सबसे बड़ी चीज़ जो इस वीक में आपके साथ घटित हो सकती है, जिसके अनुमान मैं आपको बता देता हूँ, आपके मन में एक डर की भावना रहेगी। आपके मन में हर चीज़ों को एक डर लेकर रहेगी भावना। आप मेहनत कितनी भी करेंगे पर जो आपका एटीट्यूड अभी तक था, आपका स्वभाव था, वो विपरीत आपका इस वीक में देखने को मिलेगा। मन में डर रहेगा, गलत आपको सपने आ सकते हैं, किसी चीज़ से भय आपको बना रहेगा, आपको हर चीज़ों में लगेगा शायद इससे आपको नेगेटिव इफेक्ट मिलेगा। आप अगर किसी के साथ आप प्रेम संबंध में तो आप उसको डाउट में देखेंगे, उस पर शक करेंगे, वहाँ से आपको लगेगा शायद ये मुझसे छोड़ देगा मुझे या छोड़ देगी। मैरिड लाइफ में भी आपको भय का सामना करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी चीज़, अगर आपको आपके सपनों में इस वीक में, पूरे वीक में अगर आपके सपने में आपको कोई आपके पूर्वज दिखते हैं जो जिनकी डेथ हो चुकी है, जो मृत्यु हो चुकी है जिनकी, और वो आपके सपने में आते हैं, तो मैं आपको एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि आप तुरंत अपनी किसी भी एस्ट्रोलॉजर से, हमसे या किसी से भी अपनी कुंडली ज़रूर दिखाएं, क्योंकि वो आपके लिए अच्छे संकेत नहीं रहने वाले हैं। क्योंकि अगर आपके सपने में आपके पूर्वज आपको दिखते हैं तो कहीं ना कहीं आपको कोई बड़ी मुसीबत या हानि का सामना करना पड़ सकता है या बड़ी मुसीबत हानि आपको मिलेगी। तो ये ज़रूर आप ध्यान दें, क्योंकि जब मन में डर की भावना रहेगी, आप अंदर से नेगेटिव रहेंगे, पॉजिटिव एटीट्यूड आपका परिवर्तन होगा, तो उससे आपके काम में आपका मन नहीं लग पाएगा। आप कोई भी व्यापार अगर आप करते हैं उसमें आपके मन में डर रहेगा तो व्यापार भी आप अच्छा नहीं कर सकते हैं। आप लोगों से बातचीत करेंगे पर उसमें भी आपको भय रहेगा, तो वो आपको उतना अच्छा लाभ भी आपको वहाँ पर नहीं मिल पाएगा। तो विशेषकर आप अपने भय को दूर करें, उसके लिए आप कुंडली विश्लेषण जरूर कराएं धनु राशि वाले विशेषकर, ताकि आपके मन में जो भय रहने वाला है, डर रहने वाला है, उसके लिए आपको कोई ना कोई अच्छा समाधान आपको मिल सके। तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा परिवार के साथ आपके संबंध सही रहेंगे। भाई के साथ, आपके जो बड़े भाई हैं, छोटे भाई हैं, उनके साथ आपके इस वीक में कोई झगड़ा मतभेद हो सकता है, जिसकी वजह से आप दोनों अलग हो सकते हैं या आप अपने परिवार से अलग भी हो सकते हैं इस वीक में किसी भी कारणवश। पर माता-पिता के संबंध और आपके संबंध में सेम ही स्थिति रहने वाली है, कोई बड़ा उतार चढ़ाव नहीं रहने वाला है। शिक्षा में आपको अच्छा रहेगा। शिक्षा में अगर आपने कहीं फॉर्म भरे हुए हैं, कहीं आपने इंटरव्यू है आपको, और खासकर गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हुए हैं या करना चाहते हैं तो इस वीक में आप कर सकते हैं। और अगर आपने किया हुआ है और उसके परिणाम इस वीक में आने वाले हैं तो मैं 100% गारंटी आपको देता हूं कि आपके पक्ष में ही वो परिणाम आएंगे गवर्नमेंट जॉब के लिए, तो ये आपके लिए अच्छा है। पर जो सबसे बड़ी चीज़ है वो आपका इस वीक में भय है, क्योंकि देखिए कहते हैं ना, भूत से बड़ा भय होता है। हमारे मन में अगर किसी चीज़ के लिए भय बैठ जाता है तो उसको मिटाना असंभव हो जाता है, उसको दूर करना एक बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने साबित हो जाती है, बहुत बड़ी चुनौती हमारे सामने बन जाती है। क्योंकि जब तक हमारे मन में भय है तो हम किसी भी चीज़ में हमारा मन नहीं लगता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा धनु राशि वाले। तो मेरा ये सुझाव है, आपसे विनती है कि अगर आपको ऐसा भय है क्योंकि लगेगा और आपको धनु राशि वाले लाखों करोड़ों व्यक्ति हैं, तो किसी को भी आपको अगर आपके सपनों में आपके पूर्वज जिनकी मृत्यु हो चुकी है, डेथ हो चुकी है और वो सपनों में आते हैं, या सपनों में कोई डरावनी चीज़ आपको महसूस होती है जिससे आपको डर लगेगा और आप नींद से उठ जाएंगे, तो तुरंत आप अपनी कुंडली एस्ट्रोलॉजर से या जिससे भी आप कनेक्ट हैं, जिससे जुड़े हुए हैं, आप कुंडलियाँ दिखाते हैं, उनको ज़रूर दिखाएं, क्योंकि ये आपके लिए अच्छे संकेत नहीं रहने वाले हैं। तो कुल मिलाकर धनु राशि वाले के लिए जो राशिफल है यही रहेगा। इसके अलावा मैं उपाय की अगर बात करूं तो उपाय के लिए अगर हो सके तो आप केले के वृक्ष को, केले के पेड़ को जल जरूर दें। ये आप पूरे वीक में कर सकते हैं। इसका आपसे आपको इसके अच्छे परिणाम मिलेंगे। इससे आपके भय पर आप कंट्रोल कर सकते हैं, अपने भय पर, अपने भय पर आप निरंतर पा सकते हैं, कंट्रोल पा सकते हैं। तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई राशिफल के साथ। ओम नमः शिवाय।